दोस्तों नमस्कार, welcome to my YouTube channel. जैसा कि आप देख रहे हैं, आज हम लोग LIC की एक scheme long term RD policy की चर्चा करने जा रहे हैं। लॉन्ग टर्म रेकरिंग डिपॉजिट, ये एक सोलह वर्ष की रेकरिंग डिपॉजिट है जिसमें आपके जमा धन का साढ़े तीन गुना रिटर्न यहाँ से आपको मिलता है। इजी इंस्टॉलमेंट है, आप एक हज़ार रुपये से इस आरडी को खोल सकते हैं, महीने के दो हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये और चार हज़ार रुपये महीने का जमा करके इस आरडी को खोल सकते हैं और एक हैंडसम रिटर्न यहाँ से आप ले सकते हैं। आइए हम लोग एक एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल के माध्यम से इसको क्लियर करेंगे। मेरा रिक्वेस्ट होगा इसकी इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें इसे समझने के लिए। एग्जाम्पल में मैंने एक एज ग्रुप लिया है, पच्चीस से तीस वर्ष के एज ग्रुप का एक व्यक्ति है जो इस rd policy को लेता है। अब आइए देखते हैं उसका रिटर्न क्या होता है। इसे समझने के लिए मैंने इसे चार कॉलम में बांटा है। पहला है इसकी ये monthly प्रीमियम है, दूसरा रिस्क कवर कितने का होगा, तीसरा टोटल डिपॉजिट आप कितना करेंगे, और चौथा इसमें आप जानेंगे कि आपकी टोटल मैच्योरिटी कितनी होगी। आइए सबसे पहला एक हज़ार रुपया देखते हैं। ये एक हज़ार रुपया क्या है? monthly. हज़ार रुपये monthly में आपकी जो रिस्क कवर होती है वो ढाई लाख रुपए की होती है। ये नॉर्मल रिस्क कवर है। एक्सीडेंटल के केस में ये डबल हो जाएगा, ये पाँच लाख रुपए की हो जाएगी। जो टोटल डिपॉजिट आपका होगा एक हज़ार रुपये करके कितने साल? सिक्सटीन ईयर। ये सोलह वर्ष आपको जमा करना है। सोलह साल में आप एक हज़ार रुपया monthly करके जो टोटल जमा करेंगे आप एक लाख बानवे हज़ार रुपया आपको जमा होगा और जो कुल मैच्योरिटी आपकी होगी वो छः लाख पचहत्तर हज़ार रुपया होगा। यहाँ एक बात गौर करने वाली है कि जो आपकी पीपीटी है, प्रीमियम पेइंग टर्म, मतलब जब तक आपको प्रीमियम पे करना है वो सोलह वर्ष है। उसके बाद नौ वर्ष का एक ग्रेस पीरियड होता है, कितने का? नाइन ईयर का। और यहाँ पे जब ये policy पच्चीस वर्ष की हो जाती है तो फिर आपको ये मैच्योरिटी मिलती है। गौर करने वाली बात यह है कि ये नौ साल जब आप प्रीमियम नहीं भी पे करते हैं उस समय आपका रिस्क कवर, ये रिस्क कवर ढाई लाख रुपए का वो कंटिन्यू रहता है। जो दूसरी स्कीम है उसमें दो हज़ार रुपये आप monthly जमा करते हैं, आपका जो रिस्क कवर होता है वो पाँच लाख रुपए का होता है normal. Accidental risk cover double हो जाएगा, दस लाख रुपए का होगा। टोटल डिपॉजिट जो आप सोलह वर्ष में करते हैं वो तीन लाख चौरासी हज़ार रुपये आपकी टोटल कुल डिपॉजिट होती है। और जो कुल मैच्योरिटी आप यहाँ से प्राप्त करते हैं वो होता है तेरह लाख पचास हज़ार रुपया।
जो तीसरी स्कीम है वो है तीन हज़ार रुपये महीने की। अगर आप तीन हज़ार रुपये महीने का यहाँ पे जमा करते हैं तो आपका रिस्क कवर बढ़ के साढ़े सात लाख रुपया मिनिमम हो जाता है। जो कुल डिपॉजिट यहाँ होगा तीन हज़ार प्रीमियम वाले में, वो पाँच लाख छिहत्तर हज़ार रुपये आप जमा करते हैं और कुल मैच्योरिटी जो आप यहाँ से प्राप्त करते हैं वो बीस लाख रुपये होती है, साढ़े तीन गुना। फिर जो चौथी स्कीम है वो चार हज़ार रुपये महीने की है, चार हज़ार रुपये आप महीने जमा करते हैं। कुल आपका रिस्क कवर यहाँ से दस लाख रुपए का नॉर्मल होता है, एक्सीडेंटल में बीस लाख रुपए का होगा जैसे आप यहाँ देख रहे हैं। और कुल आप जो टोटल डिपॉजिट आप करते हैं कितने सोलह वर्ष में, वो होता है सात लाख अड़सठ हज़ार, seven lakh and sixty eight thousand. और आपका कुल जो रिटर्न यहाँ से होता है मैच्योरिटी के तौर पे वो सत्ताईस लाख रुपये होता है। एक बात जो बहुत गौर करने वाली है वो ये है कि ये जो सारे अमाउंट होते हैं वो पूरी तरह टैक्स फ्री है और policy जो है वो हंड्रेड परसेंट सॉवरेन गारंटी है। सॉवरेन गारंटी का मतलब हुआ कि जिसमें सरकार आपके जमा धन की सौ प्रतिशत गारंटी लेती हो। यहाँ मैंने लिखा है कि ये रिस्क कवर है एक्सीडेंटल के केस में, यानी एक्सीडेंटल के केस में ये रिस्क कवर जस्ट डबल हो जाएगा, ढाई का पाँच, पाँच का दस, साढ़े सात का पंद्रह और दस का बीस लाख, लाख रुपये हो जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात इस policy की ये है कि अगर ये policy आठ से मिनिमम आठ वर्ष के बच्चे को आप ये policy दे सकते हैं, तो आठ से सत्रह वर्ष तक के बच्चे की उम्र तक अगर आप ये policy लेते हैं तो इसमें प्रीमियम वेवर बेनिफिट की एक अलग से फ़ायदा आपको मिल जाता है। ये क्या होता है कि आठ से सत्रह वर्ष के किसी भी बच्चे का, माना कि एक दस वर्ष का बच्चा है, टेन ईयर्स का, उसके नाम से एक policy आप ये एक गार्जियन लेता है और पहले दूसरे वर्ष तीसरे वर्ष कभी भी policy लेने के बाद उसकी डेथ हो जाती है। उस केस में क्या होगा कि ये प्रीमियम महीने का दो, एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार जो देने हैं, जो प्लान वो सेलेक्ट करेंगे, वह प्रीमियम क्या हो जाएगा, यहाँ प्रीमियम माफ हो जाएगा डेथ के केस में। एक दूसरा केस लेते हैं, इसमें यह मानते हैं कि यहाँ पे अगर चाइल्ड की डेथ हो जाए, policy लिया और policy लेने के बाद जो है वो अगर चाइल्ड की डेथ हो जाती है, चाइल्ड के डेथ के केस में क्या होगा कि policy बंद हो जाएगी, पर जो रिस्क कवर अमाउंट है यहाँ ढाई लाख रुपया, वो ढाई लाख रुपया गार्जियन को उसी समय मिल जाएगा, चाहे उन्होंने एक ही एक किस्त ही दो किस्त ही क्यों ना दिया हो, पर ये ढाई लाख रुपया उनका सिक्योर है जो यहाँ से उनको मिल जाएगा। दोस्तों, तो इस प्रकार हमने देखा कि एक मामूली किस्त हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार रुपये की मामूली monthly किस्त भरते हुए एक हैंडसम रिटर्न साढ़े सात, छः लाख पचहत्तर हज़ार, तेरह लाख पचास हज़ार, बीस लाख, सत्ताईस लाख विथ रिस्क कवर ढाई लाख, पाँच लाख, साढ़े सात लाख, दस लाख और एक्सीडेंटल के केस में पाँच लाख, दस लाख, पंद्रह लाख और ये बीस लाख रुपया। साथ में अगर बच्चे के नाम से यही सेम स्कीम अगर दी जाती हो तो in case of death of the guardian क्या होगा कि प्रीमियम पूरी तरह माफ हो जाएगा और policy की जो मैच्योरिटी मिलनी थी वो बिना प्रीमियम दिए मिलेगी। और अगर किसी तरह की अनहोनी बच-, बच्चे के साथ अगर हो जाती है, गार्जियन के साथ ना होकर, तो उस गार्जियन को एटलीस्ट ये जो सिक्योर अमाउंट है ढाई लाख, पाँच लाख, साढ़े सात लाख, दस लाख रुपया वो मिलेगा ही मिलेगा। समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.